हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मेरे चैनल RUHI EDUCATOR पे आप लोगों का बहुत बहुत welcome है फ्रेंड्स, और मैं हूं रूही। और फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं ये जो चैनल है ये प्योरली जो TGT PGT जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं आपके जो यूपी के हैं एंड केंद्रीय विद्यालय KVS NVS और DSSSB इसके लिए है। और जब से कि जो DSSSB की वैकेंसीज आउट हो गई हैं फ्रेंड्स, तो मैंने नेचुरल साइंस के लिए भी इस चैनल पे प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है। और आप लोग जो DSSSB 2018 का प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पेपर है वो पूरा अपलोड हो चुका है, इस पर देख सकते हैं फ्रेंड। तो चलिए, अभी जो मैंने लेक्चर लास्ट बनाया हुआ था वो अपलोड हो चुका है और मेरे जो फेसबुक पेज है, फेसबुक ग्रुप है, उसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और इस जो वीडियो को जब आप देखेंगे तो ये उस वीडियो के आगे का कंटिन्यूएशन है, क्योंकि मैं 35 क्वेश्चन तक ले चुकी थी और ये जो CELL DIVISION का चैप्टर है उससे मैं पढ़ा रही हूँ और ये आगे जो है वो twenty six, thirty six question start किया है मैंने। तो देखिए जो अभी क्वेश्चन है वो क्या है, जो हमारे पास क्वेश्चन है वो है mitosis is characterised by. Mitosis को कैसे कैरेक्टराइज कर सकते हैं? A reduction division, B equal division, C both reduction and equal division, D none of the above. तो यहाँ पे जो हमारे पास माइटोसिस के बारे में पूछा गया है, और माइटोसिस आपको पता है जितनी भी आपकी वेजिटेटिव या सोमैटिक सेल्स होती हैं उसमें माइटोसिस होती है, और जितनी भी रिप्रोडक्टिव या सेक्स सेल्स होती हैं उसमें मियोसिस होती है। तो यहाँ पे जो माइटोसिस है उसके लिए क्या करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन के बारे में आप भी सोचिए। और यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो मैं बताने जा रही हूँ, और ये 36 का जो है वो बी करेक्ट होने जा रहा है फ्रेंड, इक्वल डिवीज़न। जो माइटोसिस है उसको इक्वल डिवीज़न से कैरेक्टराइज किया जाता है, क्योंकि माइटोसिस जो ऑप्शन ए है रिडक्शन डिवीज़न, ये हम लोग मियोसिस के लिए कंसीडर करते हैं, और यहाँ पे जो आपका इक्वल डिवीज़न है वो माइटोसिस के लिए कंसीडर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड। और क्वेश्चन फ्रेंड्स, मैं अपने हर वीडियो में आपसे ये कहती हूँ कि क्वेश्चन सारे बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं, और आप अगर इनको पढ़ लेंगे तो आपको फ्रेंड इतना तो है कि आपको एग्ज़ाम में इनसे कुछ ना कुछ क्वेश्चन ज़रूर इनकाउंटर मिलेंगे, ज़रूर आपको मिलेगा देखने के लिए, क्योंकि हर एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं पूछे गए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सारे। तो चलिए नेक्स्ट है हमारे पास 37, cells which are not dividing are likely to be at. ऐसी सेल्स जो कि डिवाइड नहीं होती हैं वो किस स्टेज में हैं इनमें से? तो यहाँ पे पहला जो हमारे पास ए ऑप्शन है जी वन, बी है जी टू एंड सी है जी not and या जी ज़ीरो एंड डी है एस फेज। तो देखिए फ्रेंड, जो अभी प्रीवियस लेक्चर पढ़ा चुके हैं जिसमें हमने 35 क्वेश्चन किए थे, उसमें मैंने ये जो जी नॉट या जी ज़ीरो वाली जो स्टेज है उसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन भी किया हुआ है वहाँ पे। तो होता क्या है फ्रेंड, जो भी सेल इस स्टेज में होती है, जी ज़ीरो फेज़ में होती है, यहाँ पे इसकी ग्रोथ अरेस्ट हो जाती है और ये डिवाइड नहीं होती है, यानी कि ये जो सेल है वो आगे डिवाइड नहीं होगी, इसकी ग्रोथ अरेस्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे जो हमारे पास सी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे जो जीवन है, जीवन जब मैंने बताया था गैप वन के बारे में तो भी बताया था कि यहाँ से सेल के पास दो पॉसिबिलिटी होती है, एक तो ये कि वो जी ज़ीरो फेज़ में जा सकती है और दूसरा ये कि ये एस फेज़ में इंटर कर सकती है। तो nerve cells, blood cells, R B Cs बताई थी, वाइट बी सीज बताई थी, ये सारी सेल्स जो हैं वो जी ज़ीरो के फेज़ में ही जनरली रहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the events listed below is not observe during mitosis. इसमें से ऐसा कौन सा इवेंट है जो मिटोसिस में आपको नहीं दिखाई देता है? तो यहाँ पे हमारे पास ए है option chromatin condensation, B movement of centrioles to opposite poles, C है the appearance of chromosomes with two chromatids joint together at the centromere, D है क्रॉसिंग ओवर। तो यहाँ पे आपको कौन सा ऐसा जो है इवेंट है, कौन सी ऐसी घटना है जो कि मिटोसिस में देखने को नहीं मिलेगी? तो देखिए फ्रेंड, अगर हम ए की बात करें तो क्रोमेटिन कंडेंसेशन है और बी जो है वो आपका क्या है कि जो सेंट्रियोल है वो अपोजिट पोल्स की तरफ मूव करता है, और जो सी है वो ये है कि क्रोमोसोम्स जो हैं वो जो दो क्रोमा जो दो क्रोमो क्रोमेटिड्स होते हैं वो एक सेंट्रोमियर से अटैच्ड होते हैं और वो एक क्रोमोसोम की तरह स्ट्रक्चर दिखते हैं, और डी है आपका क्रॉसिंग ओवर। तो यहाँ पे देखिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा थर्टी एट का वो हो जाएगा हमारे पास डी, क्योंकि आप सभी को पता है जो मिटोसिस है उसमें क्रॉसिंग ओवर नहीं होती है। उसमें क्या होता है, उसमें जो क्रॉसिंग ओवर है वो मियोसिस की एक घटना है और मियोसिस का इवेंट है, तो इसलिए यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड, जो थर्टी नाइन है यहाँ पे bivalent of meiosis one consist of. अब देखिए मियोसिस वन में जो बाईवैलेंट होता है उसके बारे में बात की गई है। ये बाईवैलेंट का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, ये बाईवैलेंट और क्रॉसिंग ओवर ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मियोसिस की, तो ये सब पूछा जाता है। तो ऑप्शन ए है आपके पास two chromatids and one centromere, B two chromatids and two centromere, C four chromatids and two centromere and D है four chromatids and four centromere. तो यहाँ पे देखिए जो बाईवैलेंट होता है फ्रेंड, थर्टी नाइन का हमारे पास जो ऑप्शन करेक्ट होने जा रहा है वो सी करेक्ट होने जा रहा है, क्योंकि जो बाईवैलेंट होता है उसमें four chromatids and two centromere आपको मिलेंगे। क्या बाईवैलेंट का मतलब जो मैंने लास्ट लेक्चर बनाया है फ्रेंड ज़रूर देखिएगा, सारे लेक्चर्स एक दूसरे से रिलेटेड हैं और मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप एक बार ज़रूर जितने भी लेक्चर अपलोड हुए हैं वो देखिएगा, फिर आपको ज़रूर पता चल जाएंगी सारी चीज़ें, आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे क्या है, मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो क्रोमेटिड है, ये क्रोमेटिड है और यहाँ पे ये देखिए इस तरीके का जो स्ट्रक्चर है, ओके। और लेकिन होता क्या है, ये इस फॉर्म में होता है। तो ये एक यहाँ पे कितने क्रोमेटिड्स आपको दिख गए, यहाँ पे जो क्रोमेटिड हैं वो टू हैं और सेंट्रोमियर सिर्फ वन है। लेकिन जब बाई बाई वैलेंट बनेगा तो दो इस तरह के स्ट्रक्चर पास पास आते हैं और बाई वैलेंट बना लेते हैं इस तरीके से। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टू सेंट्रोमियर्स हैं और क्रोमेटिड्स कितने हो गए, फोर क्रोमेटिड्स हो गए। तो इसीलिए जो मियोसिस वन में जो बाई वैलेंट होता है वो ये होता है जो यहाँ पे शो किया जा रहा है, और यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the wrong statement about meiosis. अब मियोसिस के बारे में रॉन्ग स्टेटमेंट्स बताने हैं आपको। ऑप्शन ए है the pairing of homologous chromosomes, B four haploid cells are formed, C at the end of meiosis the number of chromosome is reduced to half, D two cycles of DNA replication occurs. तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मियोसिस के बारे में रॉन्ग पूछा गया है। तो अब यहाँ पे जो रॉन्ग स्टेटमेंट है वो इतनी सारी चीज़ें आपने जान ली हैं कि आपको तुरंत पता चल जाएगा, आप आंसर बता देंगे। देखिए यहाँ पे जो फोर्टी है उसका डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ओके, यानी कि ये रॉन्ग है। और बाकी जो ए है कि the pairing of homologous chromosome बिल्कुल करेक्ट है। बी वाला जो है कि जो फोर हैप्लॉइड सेल्स बनती हैं ये भी बिल्कुल करेक्ट है, मियोसिस में फोर हैप्लॉइड सेल्स बनती हैं और मिटोसिस में जो है वो टू बनती हैं। और सी जो है वो ये है कि मियोसिस के एंड में जो क्रोमोसोम्स के जो नंबर हैं वो हाफ हो जाते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं, बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट है इसमें सारी चीज़ें। तो यहाँ पे हमारा फोर्टी क्वेश्चन तक हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड, और नेक्स्ट क्वेश्चन है select the correct statement about G one phase. अब जी वन फेज के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। ए है the cell is metabolically active, B जो है वो DNA in the cell does not replicate, C it is not phase of synthesis of macromolecules and D cell stops growing. तो यहाँ पे जी वन फेज के बारे में आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। तो फ्रेंड लास्ट लेक्चर में, प्रीवियस लेक्चर में जी वन फेज भी एक्सप्लेन किया है मैंने, और यहाँ पे जो अभी जो आपके पास करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो फोर्टी वन का बी करेक्ट हो जाएगा, जो DNA in the cells does not replicate, okay. क्योंकि जो डीएनए की सिंथेसिस होती है फ्रेंड वो याद रखिएगा एस फेज़ में होती है। जो डीएनए की सिंथेसिस होती है वो जीवन के बाद जो एस फेज़ होती है उसमें होती है, लेकिन डीएनए सिंथेसिस होने के लिए जो प्रोटीन का सिंथेसिस होता है, यानी कि जो प्रोटीन इन्वॉल्व होती हैं डीएनए के सिंथेसिस में, एंजाइम जो इन्वॉल्व होते हैं डीएनए की सिंथेसिस में, वो जीवन फेज़ में बन जाते हैं। बट डीएनए का रेप्लिकेशन या डीएनए जो होता है वो एस फेज़ में ही होता है, ओके।
तो चलिए यहाँ पे ये वाला बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 42, chromosomes start separating at which stage of mitosis. तो यहाँ पे देखिए ए है यहाँ पे early metaphase, B late metaphase, C early anaphase and D late telophase. तो देखिए फ्रेंड, जब मैंने प्रोफेज बताया था तो उसमें भी आपको बताया था कि जो प्रोफेज होती है वो बहुत लॉन्ग होती है और, अ, उसमें अर्ली प्रोफेज होती है, मिड प्रोफेज होती है एंड लेट प्रोफेज होती है। तो यहाँ पे भी जो ऑप्शन दिए हुए हैं ये early metaphase, late metaphase, early anaphase and early telophase के दिए हुए हैं। और आपसे पूछा गया है कि क्रोमोसोम्स जो है वो किस स्टेज में अलग होना या सेपरेट होना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे जो हमारे पास ऑप्शन है और एनाफेज के बारे में मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, प्लीज़ देखिएगा उस लेक्चर को। तो जो है ये जो एनाफेज वाला है इसमें क्या होता है फ्रेंड, जो क्रोमेटिड होता है, जो सेंट्रोमियर होता है वो डिवाइड होता है और सेंट्रोमियर के डिवाइड होने के साथ जो क्रोमोसोम होता है उसका भी डिवीज़न स्टार्ट हो जाता है। और एक जो एक सेंट्रोमियर जो था, एक जो सेंट्रोमियर है वो टू सेंट्रोमियर में बदल जाता है और जो क्रोमेटिड्स होते हैं वो भी हाफ हो जाते हैं, तो क्रोमोसोम का डिवीज़न हो जाता है। तो यहाँ पे हमारे पास जो सी ऑप्शन है अर्ली एनाफेज, यानी एनाफेज में होता है, तो अर्ली एनाफेज आपके पास जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास फोर्टी थ्री क्वेश्चन है friend, the role of meiosis. Meiosis का रोल क्या है? A formation of gametes, B bringing halophase, C bringing diplophase and D completing the life cycle. तो यहाँ पे मियोसिस का रोल क्या है फ्रेंड? तो देखिए मियोसिस जैसा कि आपको पता है बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो है वो डिवीज़न है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट लाइफ का इवेंट है। तो इसमें होता क्या है, जो 43 हमारे पास इसका अगर हम करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो ये क्या होता है, इसमें हेलो फेज आती है, यानी कि हैप्लॉइड फेज आती है। तो यहाँ पे ये जो इस क्वेश्चन के लिए आपके पास बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स और जो ए ऑप्शन है, देन उसके बाद सी है bringing diplophase and D option है completing the life cycle. But यहाँ पे जो मेन रोल है वो क्या है, हैप्लॉइड फॉर्मेशन करने का है। तो नेक्स्ट हमारे पास है फोर्टी फोर। फोर्टी फोर में देखिए फ्रेंड, अब मियोसिस की पैकेटीन स्टेज पे बात हो रही है और पैकेटीन स्टेज में यहाँ पे देखते हैं, ये पैकेटीन स्टेज का पहला क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चन अभी तक कराए हैं उसका फर्स्ट क्वेश्चन पैकेटीन का है, यहाँ पे देखिएगा। और इसको भी मैं स्टार देना चाहूँगी क्योंकि इस तरह की स्टेजेस के जो क्वेश्चंस होते हैं, वो स्टेज के बेसिस जो होते हैं वो बेस्ड होते हैं, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं कि किस स्टेज की क्या कैरेक्टरिस्टिक है। तो वन जो है हमारे पास ए वो है single stranded, B double stranded, C three stranded and D है फोर स्ट्रैंडेड। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे जो पैकेटीन स्टेज होती है, यहाँ पे जो आपको क्रोमोसोम होता है वो कैसा दिखता है, वो फोर स्टैंडर्ड दिखता है। ओके, फोर स्टैंडर्ड क्रोमोसोम दिखता है। पैकेटीन आप पैकेट से याद रखेंगे कि पैकेट जो है कोई बड़ा सा पैकेट, तो उस तरीके से याद रख सकते हैं कि पैकेट में कोई फोर चीज़ें हैं, तो फोर स्टैंडर्ड। ओके, नाउ अब यहाँ पे हमारे पास जो फोर्टी फाइव है फ्रेंड, उसका क्या करे, उसका वो क्वेश्चन है, how many ATP are required during anaphase to move chromosome from equator to the poles. बहुत अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड, बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए है थर्टी एट और B five A T P and C thirty A T P and D है यहाँ पे सेवेंटी सिक्स एटीपी। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो आपको याद रखना पड़ेगा कि ये जो है थर्टी एटीपी चाहिए होते हैं इक्वेटर से पोल की तरफ क्रोमोसोम्स को ले जाने के लिए थर्टी एटीपी की एनर्जी चाहिए होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास फोर्टी सिक्स वाला। देखिए यहाँ पे आपको कुछ लिस्ट दी हुई है, list one and list two, और लिस्ट वन में क्या क्या चीज़ें हैं देख लेते हैं। इनिशिएशन ऑफ स्पिंडल फाइबर्स, और बी है आपका synthesis of RNA and protein, C action of endonuclease, D movement of chromatids towards opposite poles. One है एनाफेज वन, टू है जाइगोटीन, थ्री है जी वन फेज एंड फोर है पैकेटीन एंड फिफ्थ है आपका लेट प्रोफेज। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे जो हमारे पास करेक्ट मैच हो जाएगा वो मैं आपको बता देती हूँ। और ये हमारे पास जो फोर्टी सिक्स क्वेश्चन है और इसका जो करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो यहाँ पे सी होने जा रहा है। सी को देख लेते हैं यहाँ पे, ये देखिए ये सी है यहाँ पे। और देखिए ए का जो है यानी इनी जो स्पिंडल फाइबर का इनिशिएशन है वो किसके साथ मैच हो रहा है, वो लेट लेट प्रोफेज के साथ मैच हो रहा है। ठीक है, लेट प्रोफेज में ये स्पिंडल फाइबर का इनिशिएशन होगा, प्रोफेज की आखिरी जो लेट प्रोफेज होता है उसमें। उसके बाद आपका जो बी है वो synthesis of RNA and protein, तो आरएनए और प्रोटीन की जो सिंथेसिस होती है वो जीवन फेज में होती है फ्रेंड। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई चीज़ें इसमें देखने को सीखने को मिल रही हैं। और जो सी है हमारे पास एक्शन ऑफ एंडोन्यूक्लियस, एंडोन्यूक्लियस का जो एक्शन होता है वो हमारे पास क्या है, पैकेटीन स्टेज में मिलेगा हमको, और इस इस स्टेज में एक्शन होगा एंडोन्यूक्लियस का। और जो डी है हमारे पास वो क्या है, movement of chromatids towards opposite poles. ठीक है, कि क्रोमो जो क्रोमैटिड्स होते हैं उनका ए अपोजिट पोल्स की तरफ मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है। तो ये है हमारे पास एनाफेज वन में मिलेगा। तो देखिए फ्रेंड ये फोर्टी सिक्स क्वेश्चन हो गया यहाँ पे।
अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास फोर्टी सेवन है। फोर्टी सेवन है, ये फोर्टी सेवन में ये पूछ रहे हैं root cells of wheat have two n is equal to forty two chromosomes, यानी कि जो वीट है, वीट वीट की जो रूट सेल्स हैं, जड़ों की जो सेल्स हैं, उसमें जो डिप्लॉयड नंबर है क्रोमोसोम्स का टू एन जो है वो फोर्टी टू है। और which of the following is the basic chromosome number of wheat. अब पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन सा क्रोमोसोम नंबर वो वीट में बेसिक क्रोमोसोम नंबर है। तो ऑप्शन ए है forty two, B twenty one, C seven and D है फोर्टीन। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, डिप्लॉयड नंबर आपका दे रखा है और हैप्लॉयड आपसे पूछा हुआ, बेसिक पूछा हुआ है, यहाँ पे बेसिक क्रोमोसोम नंबर पूछा है, तो यहाँ पे जो फोर्टी सेवन है इसका जो है आंसर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सेवन। ओके, चलिए अब यहाँ पे फ्रेंड आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है forty eight. In the eukaryotic cells, cells fusion experiment show that. अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक यूकैरियोटिक सेल साइकिल है जिसमें सेल फ्यूज़न का एक एक्सपेरिमेंट किया गया है, वो क्या शो कर रहा है। A, when an S phase cell is fused with G one phase cell, G one phase cell is stimulated to synthesize D N A. एक एक्सपेरिमेंट किया गया है उसके बारे में बात कर रहे हैं कि जब भी एस फेज की जो सेल है उसको जी वन फेज़ की सेल के साथ जब फ्यूज़ कर दिया गया तो जो जी वन फेज़ की सेल है वो डीएनए को सिंथेसिस करने के लिए स्टिमुलेट हो गई। फिर बी में पूछा जा रहा है when an S phase cell is fused with G two phase cell, DNA synthesis is induced in G two phase cell. कि एस फेज सेल को जब जी टू फेज की सेल के साथ फ्यूज़ किया गया तो जो डीएनए की सिंथेसिस है वो जी टू फेज सेल में इंड्यूस हो गई। अब नेक्स्ट आपके पास सी है when a G one phase cell is fused with a G two phase cell, DNA synthesis is induced in both G one and G two phase cells. फिर कि जो जी वन फेज़ की जो सेल है उनको जी टू फेज़ की सेल के साथ जब फ्यूज़ किया गया तो जो डीएनए की सिंथेसिस है वो जी वन और जी टू फेज़ सेल दोनों के लिए इंड्यूस हो गई। अब यहाँ पे फोर्थ है when a G one phase cell is fused with an M phase cell, both G one and M phase cells are stimulated to synthesize DNA. कि जब जी वन फेज सेल को एम फेज सेल के साथ फ्यूज़ किया गया तो जी वन और एम फेज सेल वो डीएनए की सिंथेसिस करने के लिए स्टिमुलेट हो गई। अब यहाँ पे देखिए अगर हम अब सही आंसर की बात करें, थोड़ा सा सोचने वाला ये क्वेश्चन है फ्रेंड, आप अगर थोड़ा सा सोचेंगे तो आपको आंसर पता चल जाएगा। तो 48 का यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो गया है इस एक्सपेरिमेंट में। ओके, तो चलिए ए को हम लोग सही कर देते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 49, how many meiotic division would be required to produce 101 female gametophyte in an angiosperm. इस क्वेश्चन को भी मैं स्टार दूंगी, ये टीजीटी पीजीटी में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अब यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन है ए 101, बी 26, सी 127, डी नन ऑफ these. तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे कहा गया है कि किसी एंजियोस्पर्म में 101, 101 फीमेल गैमेटोफाइट को प्रोड्यूस करने के लिए कितने मियोटिक डिवीज़न की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे जो हमारे पास 49 का आंसर हो जाएगा फ्रेंड, वो ए हो जाएगा कि फीमेल गैमेटोफाइट प्रोड्यूस करने के लिए 101 टाइम मियोटिक डिवीज़न की ज़रूरत पड़ेगी फ्रेंड। ओके, क्यों? क्योंकि अगर मैं, अ, अम, अगर मैं एम एम सी की बात करूं, जब एंजियोस्पर्म आप पढ़ते हैं तो उसमें क्या होता है, जो मेगास्पोर मदर सेल होती है उसमें वो क्या प्रोड्यूस करती है, four, four haploid cells produce करती है, जिसके बाद ए जो थ्री होते हैं वो डिजेनरेट हो जाते हैं और एक ही बचता है और वही आगे जा कर के, अ, बड़ा होता है और ग्रोथ करता है। तो इसीलिए जितनी जो फीमेल गैमेटोफाइट प्रोड्यूस होंगी उतने ही टाइम पे मियोटिक डिवीज़न चाहिए होगा। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है फ्रेंड 50 क्वेश्चन। 50 क्वेश्चन फिगर बेस्ड क्वेश्चन है। इसको देखिए, इस तरह के क्वेश्चंस भी अच्छे होते हैं, इससे काफ़ी लर्निंग होती है। यहाँ पे हमारे पास जो क्वेश्चंस हैं फ्रेंड, ये क्या है, थोड़े से, अ, फिगर बेस्ड क्वेश्चन मैं इसलिए भी ले लेती हूँ जिससे कि थोड़ा ब्रेन स्टॉर्म हो और आपको सारे जो भी आप डायग्राम सीखे हुए हैं वो आपको मेमोराइज हो जाते हैं। और अगर डायग्राम हमें याद रहते हैं तो हम एग्ज़ाम में तुरंत क्लिक कर जाता है हमारे दिमाग में कि अरे ये जो डायग्राम की लेबलिंग मैंने की थी इसमें ऐसे था तो ये करेक्ट हो गया। चलिए 50 है, which figure correctly represents a pair of homologous chromosome at the start of meiosis. तो मियोसिस के स्टार्ट में आपको बताना है कि इसमें पेयर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम्स के लिए कौन सा फिगर करेक्ट है। अब यहाँ पे देखिए ए है, बी, सी और डी। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे अगर हम लोग करेक्ट ऑप्शन की बात करें फिगर बेस्ड क्वेश्चन पे, तो यहाँ पे जो हमारा ए है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और अगर हम लोग होमोलोगस क्रोमोसोम में फिर से उसी क्वेश्चन को याद करें जिसमें पूछा गया था कि कितने यहाँ पे, अ, सेंट्रोमियर होंगे और कितने क्रोमैटिड्स, तो देख सकते हैं आप दो क्रोमैटिड्स हैं, ओके, फोर, सॉरी दो सेंट्रोमियर हैं और फोर क्रोमैटिड्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं फ्रेंड, ईजी था ये क्वेश्चन, अ, 51 है। The given figure shows a cell undergoing in prophase 1। इसमें एक सेल है जो कहा जा रहा है कि ये प्रोफेज 1 में, जा रही है, इंटर कर रही है। Keeping the diagram in view, which of the following diagram is correct for one of the cell at the end of meiosis. अब मियोसिस के एंड के लिए आपको बताना है। तो देखिए फ्रेंड, जो प्रोफेज में सेल होती है वो जब आप प्रोफेज में जो देखेंगे न्यूक्लियस को, तो न्यूक्लियस में आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा प्रोफेज की सेल के लिए आपको क्रोमेटिन मिलेगा, आपको कोई स्पेशल शेप क्रोमोसोम का नहीं मिलेगा, कंडेंस फॉर्म नहीं मिलता है, क्रोमेटिन थ्रेड के फॉर्म में रहता है, न्यूक्लियोलस भी होती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी दिखती है आपको। लेकिन अब एंड ऑफ मियोसिस की बात की है तो एंड ऑफ मियोसिस में देखिए हमारे पास, आपके पास फोर ऑप्शन है, A B C D, four picture आपके सामने दी हुई है। तो जब मियोसिस का एंड होगा तो क्या होगा, अब यहाँ पे देखिए जो आ, हमारे पास जो करेक्ट हो जाएगा, अगर हम लोग अगर हम लोग करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो सी वाला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो अब यहाँ पे जब मियोसिस होगा फ्रेंड, तो मियोसिस में पहली बात तो हैप्लॉइड सेल्स बनती हैं, फोर हैप्लॉइड सेल्स बनती हैं, तो यहाँ पे जो सी वाला ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। ओके, एक सेंट्रोमियर है और आपका एक क्रोमेटिड है। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो ये वाला है। देखिए friend, see the following figure and identify marked lines one two three and four. ये वन है फ्रेंड, ये टू है, थर्ड है, थ्री एंड फोर ये है। अब यहाँ पे इस फिगर को देखने से आपको पता चल रहा है ना कि जो क्रोमोसोम्स हैं वो अरेंज्ड हैं एक जगह पे, मिडल में और प्लेट पे। तो अब यहाँ पे देखिए हमारे पास जो ऑप्शन है वो क्या है आ, कि ये क्या-क्या हो सकता है। तो देखिए फ्रेंड, मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन का सीधे, चूँकि पिक्चर भी आपके सामने ही है, तो यहाँ पे इस ऑप्शंस आप जो देख रहे हैं इसमें जो करेक्ट ऑप्शन मैं वही सीधे बताना चाहूँगी। यहाँ पे हमारे पास जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट है। कैसे? जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे जो ये वन वाला है वो क्या हो गया, क्रोमेटिड हो गया। ध्यान से देखिएगा, ये देखिए क्रोमेटिड है, इसकी बात की जा रही है। नाउ जो अब यहाँ पे टू है वो क्या है, टू यहाँ पे देखिए ये सेंट्रोमियर है, ये चीज़। अब जो थ्री वाला है फ्रेंड वो है सेंट्रियोल। देखिए ये यहाँ पे जो थर्ड वाला है ये सेंट्रियोल है। अब फोर्थ में अगर हम देखें यहाँ पे तो जो फोर्थ वाला है वो यहाँ पे है क्रोमेटिड। एक मिनट फ्रेंड रुक जाइएगा, थोड़ा सा यहाँ पे आ, कुछ ऑप्शन में देख लेती हूँ मैं एक बार फिर से कि क्या-क्या चीज़ें हो जाएंगी। ओके, करेक्ट है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। और जो फोर्थ वाला है वो यहाँ पे क्रोमोसोम है फ्रेंड। ओके, बिल्कुल ये क्रोमोसोम के बारे में बात की जा रही है, तो कहीं पे कुछ भी कंफ्यूजन नहीं है, बिल्कुल जैसे था वैसे ही है। और ये बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं आगे। फिफ्टी थ्री, ये फिफ्टी थ्री भी अगेन मैंने आ, ये पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन ले लिया है समझाने के लिए। The given diagram is of typical cell cycle. ये एक सेल साइकिल का डायग्राम है फ्रेंड, आपको पता है जी वन फेज है, जी जी वन के बाद एस है, then ji to होती है और इंटरफेज है, एम फेज़ है, ओके, ये सारी फेजेस भी आपको पता है। तो यहाँ पे देखिए कहा क्या जा रहा है, यहाँ पे कहा जा रहा है identify the parts labelled as X Y and Z. तो यहाँ पे आपको इन पार्ट्स को आइडेंटिफाई करना है। तो अगर हम लोग सेल साइकिल का डायग्राम याद करें तो हमें सब याद आ जाएगा। और हमारे पास यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं उसमें डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। देखने से पता चल रहा है कि जो 53 है उसका डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए डी क्या है, ये है डी हमारे पास कि यहाँ पे जो एक्स है वो जी वन है और ये एक्स जी वन है फ्रेंड, और वाई जो है उसके बाद एस फ़ेज़ या सिंथेसिस की फ़ेज़ है, एंड जो जी है then आपकी जी टू फेज़ है, है ना इजी। तो चलिए उसके बाद ये इंटरफेज के बाद then M phase start हो गई है। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है फ्रेंड देख लेते हैं, ये है fifty four. Fifty fourth question जो है वो हमारे पास the given diagram of cell undergoing meiosis indicates that crossing over occurs only at the chiasmata. तो इसमें जो, जो भी डायग्राम दिया हुआ है मियोसिस का, और उसमें ये बताया जा रहा है कि जो क्रॉसिंग ओवर है वो कियाज्माटा पे होती है। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे आगे क्या पूछा गया है, which of the following gamete will not be formed, not be formed from this cell. अब इस सेल से कौन सा गैमेट इसमें से फॉर्म नहीं होगा। तो थोड़ा सा मैं मिनिमाइज़ कर दे रही हूँ और इसको आप देख सकते हैं, चारों जो पिक्चर है वो एक साथ देख लेंगे। ए में यहाँ पे ये बना हुआ है, बी फिर सी एंड डी। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड जो हमारे पास 54 का जो बिल्कुल करेक्ट होने जा रहा है वो हमारे पास ए करेक्ट होने जा रहा है कि जो ये ए है वो करेक्ट नहीं है। यहाँ पे पूछा है ना कि crossing over gamete will not be formed, तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ये फॉर्म नहीं होगा। ओके, बाकी तीनों ये फॉर्म हो जाएँगे। अब तीनों अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे अगर बी को और सी को देखिए तो इसमें कुछ सेगमेंट्स एक्सचेंज हुए हैं इस पॉइंट पे, और उसके बाद फिर डी वाला है तो यहाँ पे लास्ट में ये हो गया है, एक डार्क से आपको दिखाया गया है क्रोमोसोम और दूसरा जो है वो लाइट बैंड दिखाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग मूव करते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन भी है यहाँ पे कि the given figure represents various stages of cell division, identify them. तो यहाँ पे जो फिगर हैं, वेरियस स्टेजेस हैं CELL DIVISION की, उनको आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पे देख लीजिए ए वाला है और बी में यहाँ पे ये है, सेगमेंट्स के कुछ एक्सचेंज हो रहे हैं यहाँ पे, इस पॉइंट को ध्यान से देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, और then उसके बाद सी है। तो चलिए फ्रेंड यहाँ पे इतने जो फिगर बेस्ड क्वेश्चन है उनको उनको देख करके आपको सब कुछ रिमाइंड हो गया होगा, सब चीज़ें याद आ रही होंगी कि क्या होता है CELL DIVISION में, मियोसिस में, मिटोसिस में डायग्राम। तो चलिए 55 का जो हमारे पास करेक्ट ऑप्शन है फ्रेंड वो यहाँ पे देखने से पता चल रहा है कि बी करेक्ट हो रहा है। जो ए है वो क्या है, मेटाफेज है, और इसको मैं थोड़ा सा जूम कर दे रही हूँ, then तब बताती हूँ। जो ए है वो है मेटाफेज वन एंड बी है वो प्रोफेज है और जो सी है वो एनाफेज वन है। चलिए करेक्ट हो रहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं एक बार फ्रेंड। और फ्रेंड यहाँ पे देखिए, हाँ सिक्स फिफ्टी सिक्स वाला क्वेश्चन है यहाँ पे। The given diagram shows a cell undergoing meiosis. इसमें दिखाया गया है कि जो सेल है वो मियोसिस में जा रही है, कैज़मेटा है यहाँ पे। And which diagram shows the next stage in the process. अब इसके बाद जो है वो नेक्स्ट स्टेज बताना है, तो then यहाँ पे आपका जो डायग्राम है वो ए देख लीजिए, बी देख लीजिए, सी देख लीजिए, डी देख लीजिए। अब यहाँ पे जो हमारे पास डायग्राम जब आप देखेंगे फ्रेंड तो देखिए जो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे ये वाला जो ऑप्शन है फ्रेंड वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ये वाला देखिएगा। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास आप यहाँ पे देखिए जो जो दोनों पार्ट यहाँ पे टच हो रहा है, एक वाइट वाले का और एक ब्लैक वाले का, यहाँ पे देखिए उसका सेगमेंट जो है एक्सचेंज भी हो गया है, देख लीजिए। ओके, तो चलिए नेक्स्ट हमारे पास जो अब आगे जो क्वेश्चन है फ्रेंड वो कौन सा है देखते हैं। अब आगे फ्रेंड यहाँ पे 56 तक ही है आज, और इसमें CELL DIVISION के लिए इतने क्वेश्चंस जो हैं वो काफ़ी हैं और इम्पॉर्टेंट हैं, और आप इसकी तैयारी करिएगा फ्रेंड्स, और लेक्चर को सपोर्ट करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, और फ्रेंड आप सेफ रहिएगा। And thank you so.